Hello guys, welcome to my channel tarot and you. This is Manisha. Friends, आज मैं आप लोगों के लिए रीडिंग करने वाली हूँ आपकी लाइफ की सबसे बड़ी प्रॉब्लम की, उसका सोल्यूशन क्या है, ये क्यों आई, क्या क्या आपको लाइफ में इम्प्लीमेंट करना चाहिए, किस इल्यूजन में है, क्या अपॉर्चुनिटीज़ आ रही हैं, क्या आपको भूलने की ज़रूरत है, क्या आपके लिए हेल्पफुल है। काफ़ी सवालों के जवाब आज आपको मेरी इस वीडियो पे मिलने वाले हैं। इससे पहले कि मैं रीडिंग स्टार्ट करूं, मैं आपको बताना चाहती हूं इस महीने अप्रैल में 28, 29, 30 अप्रैल को मैं आपके लिए लेके आ रही हूँ pendulum Healing Workshop, जिसमें मैं आपको सिखाऊंगी कि pendulum की हेल्प से हम किस तरह से Healing कर सकते हैं। रुपीज़ ट्रिपल नाइन में ये workshop होने वाली है। आपको इनरोल करवाना है, जल्दी से मेरे दिए गए व्हाट्सएप नंबर पे आप डिटेल ले लें और आपको सारी जानकारी मिल जाएगी कि किस तरह से आप इस workshop का हिस्सा बन सकते हैं। लेकिन याद रखें, लिमिटेड सीट है, जितना जल्दी आएंगे उतना ही जल्दी आपका बुकिंग हो जाएगी, ताकि आपको आगे जाके प्रॉब्लम ना हो। ठीक है, इसमें मैं रिलेशनशिप Healing सिखाऊंगी, हेल्थ से रिलेटेड Healing सिखाऊंगी, बहुत तरह की हीलिंग्स होती हैं, कॉर्ड कटिंग सिखाऊंगी, कार्मिक कॉर्ड कटिंग सिखाऊंगी, मनी से रिलेटेड आपकी कोई भी विश पूरी कैसे करनी है, आपको हर चीज़ की जानकारी इस workshop में मिलेगी। तो अब हम रीडिंग स्टार्ट करते हैं आपके लिए। सबसे पहले मैं देखूंगी आपकी लाइफ की करंट सिचुएशन क्या है। ठीक है, अगर ये मैच होते हैं तो देखिएगा, नहीं तो आप मेरी कोई और वीडियो देखेगा, ये मैसेज किसी और के लिए छोड़ दीजिएगा। ठीक है, मेल फीमेल सबके लिए रीडिंग होने वाली है। सबसे पहला कार्ड आपके लिए निकाला जा रहा है, आपकी लाइफ की करंट सिचुएशन इस वक्त क्या है। ठीक है, क्वीन ऑफ कप्स का कार्ड आ रहा है यहाँ पे हमारे पास, स्कॉर्पियो, पाइसेस, कैंसर। आप ना अपना ख्याल रखने से डरते हैं, मुझे ऐसा नज़र आ रहा है, जिसकी भी मैं ये, ये रीडिंग कर रही हूँ। फैमिली के लिए आपने बहुत कुछ किया है, अभी आपकी जो भी प्रॉब्लम है सबसे पहले जुड़ी हुई है आपके साथ और आपके परिवार के साथ। सबसे बड़ी समस्या है, आप अपने फैमिली की हर प्रॉब्लम को सोल्व करना चाहते हैं। आप चाहते हैं आप सब एक साथ खुशी-खुशी रहें और फाइनेंशियल अबंडेंस भी आपकी फैमिली में रहे और आपको रिस्पेक्ट सम्मान मिले। मुझे ऐसा नज़र आ रहा है। एक तो मनी का मैटर है या फिर आप अकेलापन महसूस करते हैं कि आपकी फैमिली में आपके ऊपर उतना ध्यान नहीं दिया जाता है <clears throat> और कई बार आप सोचते हैं कि वो आपका ध्यान रखें। <clears throat> लेकिन यहाँ पे मुझे वो एनर्जी आ रही है कि आपको अपना भी कभी ख्याल रखना पड़ता है तो आप ये सोचने लगते हैं कि गुनाह हो गया। आप चाहते हैं आपको फैमिली में अप्रिशिएट किया जाए, चाहे ये मेल है चाहे ये फीमेल है। आप फैमिली के साथ आप मिलके रहना चाहते हैं, वो सब सपने आप पूरा करना चाहते हैं, सबकी हेल्थ अच्छी रहो आपके घर परिवार में, ऐसा सोच रहे हैं आप, क्योंकि यहाँ पे हमारे पास है टेन ऑफ पेंटिकल। ये आपकी करंट सिचुएशन है मुझे जो दिखाई दे रही है, ये आप चाहते हैं, बट एक्चुअल में है क्या देखते हैं आपकी सिचुएशन एक्चुअल में क्या है जो आपको खुशी नहीं दे रहा है। क्या है वो रीज़न जिसकी वजह से आप खुश नहीं हैं। The unpleasant facts you probably don't like. Ace of Pentacle. आपको मनी से रिलेटेड संतुष्टि नहीं है अपनी लाइफ में, आपको और मनी चाहिए जो आप डिज़र्व करते हैं। आपको अभी भी सेटिस्फैक्ट्री रिजल्ट नहीं मिल रहे हैं मनी से रिलेटेड। काम करना चाहते हैं, खास करके यहाँ पे हाउसवाइफ अर्न करना चाहते हैं, बट अर्न करने दिया नहीं जाता, फैमिली सपोर्ट नहीं करती है। आज की जो रीडिंग है ना, सभी लोगों को मैच नहीं होगी, ये ज़्यादातर हाउसवाइफ के लिए रीडिंग हो रही है जिनकी लाइफ में मनी की प्रॉब्लम है और फैमिली सपोर्ट नहीं करती। अगर आप मेल भी हैं तब भी आपकी लाइफ में मनी से ही रिलेटेड प्रॉब्लम होगी और आपको सपोर्ट नहीं मिल रहा होगा। इस तरह की एनर्जी यहाँ पे है। ज़बरदस्ती देखिए कनेक्ट मत कीजिएगा अगर ये रेजोनेट ना हो, ठीक है। मैं आपके लिए कोई और वीडियो बना दूंगी, क्योंकि शायद किसी को तो ये गाइडेंस चाहिए हो जो अचानक से मैं इस टॉपिक के ऊपर आपके लिए वीडियो लेके आई। सबसे मेन मेजर इशू आपकी लाइफ का है मनी, ठीक है, फाइनेंशियल इंडिपेंडेंस। अब देखते हैं आपका भ्रम क्या है, किस भ्रम में आप जी रहे हैं। कोई ऐसी चीज़ जो आपको पता होनी चाहिए लेकिन आपको पता नहीं है आपके करियर में, क्या है वो इल्यूजन जिसकी वजह से आप रिलीज़ नहीं कर पा रहे हो या let go नहीं कर पा रहे हो, अच्छी एनर्जी अट्रैक्ट नहीं कर पा रहे हो, क्या है वो रीज़न।
इमोशनल बहुत ज़्यादा ओवर इमोशनल होना आपकी सबसे बड़ी कमज़ोरी है। आप किसी को खुल के कुछ बोल ही नहीं पाते हो कि कोई आपकी बात को एक्सेप्ट कर सके। कन्विंस पावर आपकी स्ट्रोंग नहीं है और आप यही सोचते हैं कि आपको कोई प्यार नहीं करता, आपकी किसी की आ, किसी को आपकी परवाह नहीं है और आप करियर में ध्यान दे ही नहीं पाते हो। आपको लगता है कि वो करने नहीं देंगे, ये सोच के आप चुप हो जाते हो और आप कुछ नहीं कर रहे हैं। ये आपकी मिस्टेक है, ये आपकी गलती है। आपको ऐसी एनर्जी में नहीं आना चाहिए। आपको खुश रहना होगा और अपने लिए स्टैंड लेना होगा। आप दुखी होके बैठ जाते हो, वो करने नहीं देंगे, ये सोच लेते हो आप, बट ये आपको आप ही को पीछे कर रहा है। ये आपकी गलती है। इस वजह से आज तक आप एस ऑफ पेंटिकल की एनर्जी में आए नहीं हैं। हर चीज़ दिल से नहीं सोची जाती, करियर में दिमाग से सोचा जाता है, नए नए आइडियाज़ लगाए जाते हैं, उन आइडियाज़ पे काम किया जाता है, तब जाके इनकम होती है। पर आप ज़्यादा इमोशनल होके बैठ जाते हो, किसी ने कुछ कह दिया बैठ गए, दिल पे बात लग गई बैठ गए, मेरी तो मेरी तो किस्मत ही ख़राब है, ऐसा बोल रहे हो आप। ये बोलना बंद कीजिए। नंबर आठ की वाइब्रेशन है, खास करके हो सकता है आपका डेट ऑफ बर्थ आठ हो। स्ट्रगल बहुत ज़्यादा करना पड़ता है नंबर आठ वालों को, सभी करते हैं बट नंबर आठ वालों को देखिए स्ट्रगल के बिना कुछ नहीं मिलता है, क्योंकि ये शनि का नंबर होता है, जस्टिस है, तो कहीं ना कहीं आपके कर्मा भी जुड़े होते हैं आपकी लाइफ से। तो कोई भी चीज़ आपको कड़ी मेहनत से मिलती है और ये भी इसमें ये भी देखा जाता है कि आप जो प्रोफेशन कर रहे हैं वो सही है भी या नहीं, ठीक है, वो भी मैटर करता है। आपका पूरा चार्ट देख के ही आपको पूरा डिटेल में बताया जा सकता है। बट यहाँ पे आपका सबसे बड़ी गलती यही है, ओवर इमोशनल होके बैठ जाना। इसने मेरे साथ वो कर दिया, उसने मेरे साथ ये कर दिया, इस तरह का ना आप विक्टिम बन जाते हो। ये आपकी गलती है, जिस वजह से आप अपने सही जगह पे एनर्जी नहीं लगाते हैं, करियर में कोई अच्छा आउटकम आपको नहीं मिलता है। आपको बार बार प्रयास करने पड़ेंगे, एक बार हारते हैं, दो बार हारते हैं, बार बार करना पड़ेगा जब तक कि आप जीत नहीं जाते। नंबर आठ वालों का ऐसा ही होता है, ठीक है। आपके पास क्या अपॉर्चुनिटीज़ हैं अभी आपके हाथ में जो आप कर सकते हैं, मैं वो आपको बताती हूँ। आपकी लाइफ में क्या है अपॉर्चुनिटीज़, क्या अपॉर्चुनिटीज़ हैं आपकी लाइफ में, देखते हैं।
आपकी लाइफ में अपॉर्चुनिटीज़ क्या हैं? Number one, number ten, Taurus, Capricorn, Virgo, Scorpio, Pisces, Cancer. अभी इनका ही मुझे मैसेज आ रहा है। आपके पास क्या है अपॉर्चुनिटी? Wow, judgement. आपके पास पहले तो देखिए भगवान का आशीर्वाद है, बड़ों का आशीर्वाद है, और आपके गुड कर्माज आपके साथ हैं, ये मुझे दिख रहा है। फ्रूटफुल फ्यूचर है आपका। आपके पास लोगों की गाइडेंस है, आप जो मांगते हैं आपको वो मिल जाता है। आपके पास पता क्या पावर है, आप जो मांगेंगे वो आपको मिल जाएगा। आप भगवान से मांगो, वो बैठे हैं आपको देने के लिए। नंबर टू की वाइब्रेशन है। आप ना, मैं आपको बोलूँ कि आप ना ओम नमः शिवाय का जाप करना स्टार्ट करें और सोमवार को शिवलिंग के ऊपर जल चढ़ाएं। इससे आपकी ब्लॉकेजेस खुलेंगी और आप अपॉर्चुनिटीज़ बहुत ज़्यादा हैं आपके पास। अपॉर्चुनिटीज़ के बारे में मैं और ज़्यादा डिटेल में देखूंगी, ठीक है। क्या क्या है आपके पास अपॉर्चुनिटी इस वक्त कि आप अपने करियर सेट कर सकते हो। आप बहुत अच्छी प्योर सोल हैं। आपको ना ईश्वर एक रास्ता दिखा रहा है, ऑलरेडी वो है आपके पास। देखते हैं क्या है ये रास्ता। पॉजिटिव रहना है, Healing करना है, Healing, हम्म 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 पेशेंस रखना होगा। कुछ टाइम आपको ऐसा लगता है कि आपने बहुत हार्ड वर्क कर लिया, लेकिन ये जो आपकी डेस्टिनी है ना, इससे ज़्यादा हार्ड वर्क करवाएगी आपको। आप शायद कोई हीलर हैं। यहाँ पे मैं मेडिटेशन करता हुआ किसी को देख रही हूँ। आप मेडिटेशन करते हैं, आप मेडिटेशन से अर्न कर सकते हैं, Healing से अर्न कर सकते हैं, ठीक है। आपके एंजल्स, आपके गाइड आपको सपोर्ट कर रहे हैं, ये मुझे दिख रहा है। आप ना किसी साधु को खाना खिलाएं, मुझे ये नज़र आ रहा है। अगेन यहाँ पे देखिए नंबर एट भी बन रहा है, वन सेवन एट। स्ट्रगल यही दिखाता है आपकी लाइफ में, इस वजह से स्ट्रगल है। सबसे पहले तो आप काम डाउन, ठीक है, हो जाएं और कुछ दिन आप अपने Healing स्टार्ट करें। आज दिन बहुत अच्छा है, ठीक है। आपको क्या करना है, आपको बैठ के अफर्मेशन सेट करनी है कि आपके पास बहुत पैसा है, आपको पैसा चाहिए, ये मत बोलें। बहुत से लोग मुझे आके सीधा यही बोलते हैं, हमारे पास पैसा नहीं है, हमारे पास पैसा नहीं है, रीडिंग बुक नहीं करा सकते, सजेशन दे दे, देखो ऐसा दिक्कत आती है, हम ऐसे एनर्जी को हैंडल नहीं कर पाते हैं, क्योंकि ऐसी एनर्जी को देखो कोई भी नहीं पसंद करता जो हमेशा रोते रहते हैं या फिर वो ये चाहते हैं कि उन पे दया की जाए। ऐसा नहीं है, बिल्कुल भी ऐसा नहीं है। ऐसा आपको खुद को नहीं बनाना कि लोग आप पे तरस करके आपकी मदद करें, ऐसा बिल्कुल भी अपने आप को ना बताएं, बनाएं। ये बहुत गलत है। आप अपने साथ इस तरह का बर्ताव ना करें, क्योंकि अगर आप ही अपनी रिस्पेक्ट नहीं करेंगे तो सामने वाला क्या करेगा। अननेसेसरली कभी भी ऐसा ना बोले कि हमारे पास पैसा नहीं है। आपको पैसा चाहिए, बोलना स्टार्ट करिए कि आपके पास बहुत ज़्यादा पैसा है। पॉजिटिव रहे, होपफुल रहे, ये आप कर सकते हैं, ये आपके अपने हाथ में है। लेकिन आप नेगेटिव ज़्यादा हो जाते हैं, तो नेगेटिव होना आपके करियर में आपको पीछे करता है। Healing से रिलेटेड मैंने यहाँ पे ना सबसे ज़्यादा इंट्यूशन मुझे वही हो रही है, Healing से रिलेटेड कोई काम आपको करना चाहिए जिसमें लोगों की भलाई हो। ये काम अगर आप करते हैं आपको अच्छा होगा और इसमें इनकम आना भी स्टार्ट हो जाएगा। और सबको ये अपनी क्रिएटिविटी खुद लगानी है, अपना दिमाग खुद लगाना है कि आप ऐसा कौन सा काम कर सकते हैं जिसमें लोगों की भलाई भी हो और हम इनकम भी कर सकें। ऐसा काम आपको बहुत फलेगा। ये अपॉर्चुनिटी ऑलरेडी आपके अपने हाथ में इस वक्त है, ठीक है। ये मुझे दिखा रहा है, ये एट प्रेजेंट कौन सी अपॉर्चुनिटी है आपके पास, यही अपॉर्चुनिटीज़ हैं जो मैंने आपको बोला है। Healing से रिलेटेड लोगों की मदद करें। आपको क्या भूलने की ज़रूरत है, देखते हैं ऐसी कौन सी चीज़ है जो आपको भूलने की ज़रूरत है। नाइन ऑफ पेंटिकल, यहाँ पे ना एरीज और सेजिटेरियस की एनर्जी भी है, मैं शायद बताना भूल गई थी। और नंबर नाइन है यहाँ पे, number eight, two, eight, one and ten, ऐसे ही नंबर आ रहे हैं यहाँ पे। देखिए आपको ना एक तो प्राउड अपने आप को नहीं फील करना है, मतलब बहुत ज़्यादा घमंड नहीं लेके आना है आपके अंदर। तो ये चीज़ें आपको अपने भूलने की ज़रूरत है। और इतना नहीं सोचना कि आप मनी कमा नहीं सकते, आप बहुत मनी कमा सकते हैं। आप ध्यान देंगे आसपास आपके पास बहुत ज़्यादा मनी आएगी, बट आपकी सोच है कि आप पॉजिटिव साइड नहीं देख सकते हैं। यहाँ पे देखिए इतने सारे पेंटिकल्स रखे हैं, लेकिन ध्यान आपका है नहीं, आप बैठे हैं, आप देख नहीं रहे हैं पीछे। तो ये चीज़ें आपको देखनी है, अपना ये नेचर बदलो। अब अगर अपॉर्चुनिटीज़ की तरफ ध्यान दोगे, आगे पीछे देखोगे तो बहुत सी चीज़ें आपको दिखेंगी जिससे आप अपने फाइनेंशियल प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हैं।
पुरानी बातें भूल के आगे बढ़ें। इमोशंस से लेके देखिए, आप ना करियर में इमोशंस लेके आ रहे हो, ये आपकी सबसे बड़ी मैं बोलूँगी कमज़ोरी है, आपको आगे बढ़ने से रोक रही है। आपको ऐसा नहीं करना है। ये चीज़ें आप भूलो, पास्ट आपको भूलने की ज़रूरत है। पास्ट को let go करो और अपने करियर पे ध्यान दो। आपके लिए कौन सी चीज़ हेल्पफुल है ये भी चेक कर लेते हैं। Wow, page of pentacle with eight of sword. मैं कुछ कर नहीं सकती, मैं बाहर नहीं जा सकती, मेरे बारे में कोई सोचता नहीं, मेरे बारे में कोई कुछ जानता नहीं, मेरे बारे में कोई कुछ करता नहीं, मैं कहाँ जाऊँ। यहाँ पे ये भी एनर्जी आ रही है कि घर में बच्चे हैं, फैमिली है, मैं इनको छोड़ के कहाँ जाऊँ। तो ये जो चीज़ें हैं आपके लिए, पहले तो ये हटाएं। कोई ऐसा पर्सन है जो आपकी मदद कर सकता है, अपने आसपास देखें, आपके घर में कोई है जिनके साथ आप बात कर सकते हैं, उनके साथ खुल के बात करें, अपनी विश बताएं कि आप ये काम करना चाहते हैं, वो आपको बिल्कुल सपोर्ट करेंगे। खास करके हस्बैंड भी यहाँ पे दिख रहे हैं मुझे आपको सपोर्ट करता हुआ, आप इनसे हेल्प लें। आप बिना हेल्प लिए ही आ, आपको ना बात नहीं करना आता, प्रॉब्लम ये है, अपने हक के लिए बोलना नहीं आता, बोलना कुछ है, बोल किसी और तरीके से जाते हैं, जिस वजह से चीज़ें बिगड़ती हैं। ऐसा हो ही नहीं सकता कि हम किसी को कोई बात बोलें, एक ढंग से बोलें और वो मना कर दे। उनको लगना चाहिए ना कि आप बहुत अच्छे बात कर रहे हैं, तब ज़रूर ऐसा होता है। ये एनर्जी आपके लिए बिल्कुल भी हेल्पफुल नहीं है, ये हेल्पफुल है। खुल के बात करोगे तो अच्छा है रहेगा, विक्टिम बन के बैठोगे तो ये एनर्जी तो आपको कभी भी सक्सेस नहीं होने देगी। फिर तो आप कितने मर्जी हीलरों से Healing भी करवा लीजिए, कुछ नहीं मिलना। अगर आप मेरी ये गाइडेंस फॉलो करते हैं तब आपकी लाइफ में क्या होगा देखते हैं। Wow, new beginning, financial gain होगा। देखिए कोई ऐसा पर्सन है, आप खुल के बात करो, उनसे ज़रूर हेल्प मिलेगी। आप स्ट्रगल ज़रूर कर रहे हो बट आपको एंड में सक्सेस मिल जाएगी। Ace of sword, Gemini, Libra, Aquarius की यहाँ पे एनर्जी है। नंबर एट बहुत ज़्यादा आया है आज की रीडिंग में।
रिलेशनशिप में है दिक्कत, लेकिन इस वक्त आप रिलेशनशिप के बारे में नहीं सोच रहे हो, आप करियर के बारे में सोच रहे हो। आपको बनना है, कुछ बनना है, ये इच्छा है आपके अंदर, यही सबसे बड़ी समस्या है। और मैंने आपको बताया है किस तरह से आप कर सकते हैं। अगर आपको ये मेरी रीडिंग अच्छी लगी है तो बिल्कुल लाइक ज़रूर करें मेरी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा। एक महीने में कुछ ना कुछ आपको आपके ना करियर में मुझे इम्प्रूवमेंट नज़र आ रही है। एक महीने के अंदर अंदर आप नई शुरुआत करेंगे और धीरे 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 आप आगे बढ़ेंगे सक्सेस की तरफ, जिससे आपको मिलेगा फाइनेंशियल गेन। क्योंकि मेन आपको पसी, अ, मुझे ना यहाँ पे मनी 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 बहुत ज़्यादा नज़र आ रहा है। वाह, आप आगे बहुत बढ़ेंगे Healing में। देखिए अगर आप Healing में जाते हैं ना तो बहुत अच्छा रहेगा। ऐसा काम दूसरों को एडवाइस देना, काउंसलिंग करना, ये काम आपके लिए बहुत अच्छा है। अगर आप इस फील्ड से हैं, आगे बहुत ज़्यादा आप तरक्की करने वाले हैं। बंद नहीं करना है, ठीक है। यहाँ पे द हायरोफेंट के साथ आया है व्हील ऑफ फॉर्च्यून, बहुत अच्छा पॉजिटिव आउटकम आएगा, इनकम के सोर्स बनते जाएंगे और परमानेंट रहेंगे ये रिसोर्स आपकी लाइफ में। तो ये है आपकी लाइफ की पूरी समस्या और उसका समाधान। आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई है तो आपको पता है क्या करना है, मेरी इस वीडियो को लाइक करना है। लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें मेरे इस चैनल को, ताकि मैं इस तरह की वीडियो आपके लिए लेके आती रहूँ। मिलती हूँ अपनी नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।